असम में बुधवार सुबह एक बड़ा हादसा हुआ। यहाँ के डेरा गाँव में 45 लोगों को ले जा रही एक बस ट्रक से भिड़ गई। इस हादसे में कम से कम 14 लोगों की मारे जाने की खबर सामने आई है। वहीं 27 लोग गंभीर रूप से घायल हैं। पुलिस का कहना है कि बस में बैठे लोग पिकनिक पार्टी के लिए अटखेलिया से बलीजान की तरफ जा रहे थे। रास्ते में ही यह बस एक ट्रक से टकरा गई। अधिकारियों ने बताया कि बस का सफर सुबह तीन बजे शुरू हुआ था। रास्ते में ही कोयले से लदे ट्रक से उसकी टक्कर हो गई। दुर्घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस और राहत बचाव कर्मियों की एक टीम घटनास्थल पर पहुँच गई। घायलों को जोराहाट मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया है। एक अफसर ने कहा कि कई घायलों की स्थिति नाजुक बनी हुई है। घटना कैसे हुई, पुलिस इसकी जांच में जुटी है।